हेलो फ्रेंड्स, मैं हिरल स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल पे। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक साड़ी का बेस्ट यूज़ आइडिया। फ्रेंड्स, जो साड़ी है वो मैंने मीशो से परचेज़ की हुई थी, आ, कुछ ढाई सौ रुपये के अराउंड ही थी। काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में हमारा ये प्यारा सा एक शरारा सूट रेडी हो गया था और उसके साथ ये ब्लाउज़ डिज़ाइन भी आया था, इसके ब्लाउज़ ब्लाउज़ का पीस, लेकिन उसका मैंने यूज़ नहीं किया था। तो ये साड़ी, उसके बाद मैंने ये लाइनिंग का फैब्रिक लिया था, कॉटन लाइनिंग ही यूज़ की हुई थी। वो फ्रेंड्स आप ढाई से तीन मीटर ले लेना। मैंने स्लीव में यूज़ नहीं किया था तो मेरा ढाई मीटर जितना ही यूज़ हुआ था। अगर आप यूज़ करते हैं तो तीन मीटर के अराउंड लेना। शरारा सूट और कुर्ती दोनों में आ गया था। उसके बाद मैंने ये दूसरा फैब्रिक है वो थोड़ा सा लीजी बिजी टाइप का आता है जो हम सलवार या पैंट में यूज़ करते, उसका लिया था। वो आपको आधा मीटर जितना ही चाहिए, हाफ मीटर, क्योंकि हमें उसमें तो सिंपली बॉर्डर ही निकालना है। मेरे पास थोड़ा ज़्यादा फैब्रिक था, लेकिन आप आधा मीटर जितना ही लेना। अभी ये लेसी से वो मेरे पुरानी मम्मी की साड़ी में से बची हुई लेसी से वही यूज़ कर रही हूँ, तो हमें कुछ ज़्यादा खर्चा भी नहीं करना है। जो बड़ा बॉर्डर है वो फ्रंट में लगाऊंगी और फ्रेंड्स जो छोटा है वो बैक साइड। तो अभी मैं ये जो फैब्रिक है आपको बताया सलवार के लिए लिया था, उसके ऊपर इस बॉर्डर को लगाऊंगी ताकि जो हमारे बंदेज की साड़ी है उसमें जो हमारा बॉर्डर है अच्छे से हाईलाइट हो। तो वो आप आगे आपको डिटेल्स में समझाऊंगी। तो इस तरीके से ये पूरा मैंने लेस का भी यूज़ किया हुआ है। तो लेसेस फ्रेंड्स मेरे पास ये बची हुई थी तो मैंने उसका ही यूज़ किया था। और ये लेसेस है मेरे पास समोसा लेस, वो मैंने अलग से परचेज़ की थी। तो ये फ्रेंड्स लेसेस मैंने शरारा में, दुपट्टा में काफ़ी में यूज़ किया था, तो वो हमें ज़्यादा चाहिए, तो मेरे पास ये पूरा रोल था बीस मीटर का। अभी सबसे पहले हम लाइनिंग के फैब्रिक को सेट कर लेंगे और उस पर ऊपर कटिंग करेंगे। कॉटन लाइनिंग है उसको मैंने फोर फोल्ड बिछा के सेट कर लिया है। ये ओपन साइड है और फोल्डिंग साइड है वो मैंने अपनी साइड रखी हुई है अपनी तरफ। अब सबसे पहले हम लेंथ मेजर करेंगे। ऊपर से मैंने इस तरीके से रखा, हल्का सा मैं उसको ऊपर ले रही हूँ और जो लेंथ है वो मैंने थर्टी फोर इंच पे ये मार्क कर रही हूँ। तो ये फ्रेंड्स हमारे लाइनिंग की लेंथ रहेगी। मेन फैब्रिक की लेंथ हमें इससे दो इंच लंबी रखेंगे। जब भी मेन फैब्रिक में कट करेंगे तो दो इंच हम बढ़ा के करेंगे, यानी कि थर्टी सिक्स इंच हमारी लेंथ आएगी। ये हमने थर्टी फोर इंच पे ये मार्क किया था, लाइनिंग के लिए लेंथ है। तो अभी लाइनिंग की लेंथ की मैंने मार्किंग की है। देन उसके बाद हम ऊपर से ले लेंगे जो भी आपका फुल शोल्डर है उसका हाफ कर लीजिएगा। मेरा सेवन इंच लिया, सेवन इंच मैंने शोल्डर लिया तो मैं आर्म होल भी सेवन इंच ही लेती हूँ। अब यहाँ पे हमारी जितनी भी चेस्ट है उसका आपको फोर्थ पार्ट कर लेना है। मेरी थर्टी एट इंच है तो उसका फोर्थ पार्ट आया साढ़े नौ इंच। और फ्रेंड्स ये थर्टी एट इंच भी मेरा लूज फिटिंग वाला मार्क होता है, एकदम टाइट फिटिंग नहीं होती है इसीलिए। और डेढ़ इंच मैंने मार्जिन लिया हुआ है। देन उसके बाद पंद्रह इंच में मैं अपना वेस्ट का मार्क करूँगी और ट्वेंटी वन यानी कि इक्कीस इंच पे मैं हमारा अपना हिप का मार्क ले रही हूँ। ये हम स्ट्रेट कुर्ती बना रहे हैं इसीलिए आपको ये मार्क करना है।
यहाँ पे भी जितनी भी आपकी वेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट कर लीजिए और डेढ़ इंच सिलाई का ले लीजिए। सेम प्रोसेस से जितना भी आपका हिप है, मेरा फोर्टी है तो टेन इंच पे मार्क किया और डेढ़ इंच मैंने सिलाई मार्जिन ऐड किया। यहाँ पे मेरा टोटल आया साढ़े ग्यारह इंच। आप देख रहे हैं हिप का मार्क के आगे। तो अभी मैं थोड़ा सा हाफ इंच ऐड करके नीचे जो हमारा जो हमने मार्क किया था हमारे कुर्ती का एंड में, वहाँ पे मैं ट्वेल्व इंच पे मार्क कर रही हूँ। वैसे तो यहाँ पे सिंपल इस जितना ऊपर साढ़े ग्यारह आता है उतना ही आप साढ़े ग्यारह नीचे लेंगे तब भी ये परफेक्ट आता है। लेकिन हल्का सा मुझे फोल्ड करने में थोड़ा ज़्यादा फैब्रिक चाहिए क्योंकि मैं बड़ा सा जो हम चाक पैटर्न बनाते साइड में वो बड़ा लेती हूँ, इसीलिए मैंने नीचे हाफ इंच बढ़ा के लिया था। तो आप अपने अकॉर्डिंग ले लेना। अभी जो भी हमने फिटिंग का मार्क किया था वो इस तरीके से मैंने जोड़ दिया। उसके बाद जो आर्म होल है उसका भी मैं कर्व का शेप दे दूँगी। तो ये आर्म होल की गोलाई भी हमने ड्रॉ कर ली। ऊपर से हम हाफ इंच जो शोल्डर डाउन लेते हैं वो भी ले लूँगी और नेक की विड्थ से हम इसको मिला देंगे। तो इस तरीके से ही हमारी टोटल जो हम स्ट्रेट कुर्ती की कटिंग करते हैं वो मैंने कर ली है। तो अभी मैं इसको कट कर रही हूँ। सिंपल है, लेकिन जो भी प्रोसेस है फ्रेंड्स आप आराम से समझते जाएंगे तो आपको इजी लगेगा काफ़ी। तो ये हमारा रेडी है। अब इस एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम साइड में रख देंगे इस तरीके से। अभी जो हमने लाइनिंग पे कटिंग की सेम प्रोसेस से हम मेन फैब्रिक पे रख के इसकी मेन फैब्रिक में भी कटिंग कर लेंगे, लेकिन मेन फैब्रिक में दो इंच बढ़ा के कट करना। अब हम ले लेते हैं हमारे शरारा के लिए जो कटिंग करनी है वो मार्किंग करेंगे सबसे पहले। तो इसको मैंने डबल फोल्ड किया हुआ है फैब्रिक को। सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट निकालेंगे शरारा में। तो सबसे पहले ऊपर से हम जो नेफा बनाते हैं इलास्टिक के लिए, तो वो दो इंच में मार्क कर रही हूँ ऊपर से, और दो इंच पे आप इस तरीके से एक लंबी लाइन खींच लीजिए। तो ये हमारा फोल्डिंग के लिए चाहिए हमें इलास्टिक ऐड करने के लिए। अभी जो मार्किंग करेंगे वो हम दो इंच छोड़ के करेंगे। तो मेरी फुल हिप है फोर्टी, तो फोर्टी का हमें फोर करना है, तो फोर से डिवाइड किया तो मेरा आया टेन इंच। अभी टेन इंच में हमें प्लस एक करना है, यानी कि हमारा आया इलेवन इंच। जितना भी आपका आ रहा है उसमें प्लस एक कर दीजिए, तो मेरा आया इलेवन इंच। तो जो भी ये इलेवन इंच मार्क आ रहा है तो फ्रेंड्स मैं इस तरीके से इलेवन पे मार्क कर रही हूँ। अभी जो हम इसकी आसन की जो लंबाई मापेंगे वो सेम हम इलेवन इंच लेंगे। जितना भी आपका आया उतना ही लेना। मेरा इलेवन इंच आया था तो मैंने इस तरीके से भी इलेवन और इस तरीके से सेम दोनों साइड का मार्क हमारा सेम रहेगा। इलेवन इंच पे मार्क कर लिया। अभी यहाँ पे जो हम गोलाई देते आगे की तरफ, तो वे यहाँ पे मैं ढाई इंच ले रही हूँ फ्रेंड्स, जो आसन की हम गोलाई लेंगे उसके लिए। लेकिन यहाँ पे फ्रेंड्स अगर आपका साइज़ फोर्टी प्लस है तो आप यहाँ पे तीन इंच भी ले सकते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। मैंने ढाई इंच लिया था और परफेक्ट फिटिंग में आया था। अगर आपका ज़्यादा हिप है तो आप यहाँ पे तीन इंच भी ले सकते हैं। अभी जितना भी हमारा यहाँ पे आया उतना आप यहाँ पे हाफ कर लीजिए। तो मेरा कुछ साढ़े तेरह के अराउंड आ रहा था, तो ये पौना सात इंच मेरा एक सेंटर मार्क मुझे मिल गया। तो ये सेंटर मार्क आपको मार्क कर लेना है। अभी मैंने लेंथ मेज़र नहीं की थी ऊपर शरारा की, तो अभी शरारा में फ्रेंड्स मैंने अपर में ही जो फैब्रिक के लाइनिंग का वो डाला था, तो घुटनों तक ही मैंने मार्क किया था। तो साढ़े अठारह इंच मेरा रेडी था लेंथ और हाफ इंच प्लस करके मैंने 19 इंच पे ये लेंथ रखी थी। और ये शरारा की लेंथ मेरी घुटनों के अप है, घुटनों के ऊपर तक की है, आप अपने अकॉर्डिंग ले लेना। तो मेरे ये 19 इंच रेडी है, हाफ इंच सिलाई में जाएगा इसीलिए तो 19 इंच मैंने लिया हुआ है लेंथ। अभी 19 इंच में भी आपको कैसे करना है, यहाँ पे मैंने पौना सात इंच सेंटर का एक मार्क ले लिया, जो हमारा ऊपर आया था वही सेम हमें नीचे मार्क कर लेना है पौना सात इंच। अभी यहाँ पे आपको मार्किंग कैसे करनी है तो फ्रेंड्स आपको मैं करके दिखा रही हूँ। घुटनों को आपको फोल्ड कर लेना है कि आपके घुटनों की पूरी गोलाई कितनी आ रही है, तो घुटनों को फोल्ड करके ही मार्क करना, नीचे रख के मत करना। मैंने आपको साइड में फ़ोटो रखा दिखाया है तो उसी तरीके से करना। तो मेरी ये जो गोलाई थी वो उन्नीस इंच आई, तो जो आपकी जितनी भी आ रही है उसका हाफ कर दीजिए। तो मेरा हाफ आया साढ़े नौ इंच। अभी साढ़े नौ इंच को भी हमने इसके हाफ कर देना है साढ़े नौ का भी। तो मेरा कुछ पौने पाँच इंच के अराउंड आया था, तो वो दोनों साइड हम पौना पाँच पौना पाँच लेंगे, यानी कि टोटल हमारा ये साढ़े नौ इंच आ गया। तो अभी जो ये आया था मार्क वो हमें साइड में लेके जाना है। तो ऊपर से जो इलेवन इंच का मार्क था वो मैंने साइड में नहीं लिया था, तो वो अभी ले रही हूँ। अभी जो हमारा नीचे आया मार्क पौना पाँच इंच हमने दोनों साइड किया था साढ़े नौ इंच वाला, उन दोनों को हमें इस तरीके से मिला देना है। आप देख रहे हैं कुछ इस तरीके से ये हमारा रेडी हो गया। तो अब इसको हम कट कर लेंगे। काफ़ी इजी है फ्रेंड्स और परफेक्ट फिटिंग में भी आता है। तो ये मैंने फ्रंट पार्ट को रेडी कर लिया। अभी जो बचा हुआ फैब्रिक था उसको भी हम ले लेंगे और बैक पार्ट को कट करेंगे। तो ये फैब्रिक को मैं सेट कर लूँगी। अभी इसी के ऊपर हमें अपना फ्रंट पार्ट रख देना है और हमें बैक पार्ट में कुछ चेंजेस करने हैं, तो वो आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से चेंजेस करने हैं। तो सबसे पहले जब भी आपने ऊपर और साइड में हमें चेंज करना है तो यहाँ पे आपके जो हमने आसन की गोलाई के लिए ये ढाई इंच मार्क लिया था फ्रंट पार्ट में, तो ये ढाई इंच ही मैं बढ़ाऊंगी। अगर यहाँ पे आप तीन इंच लेते हैं, अगर आपका हिप ज़्यादा है तो आप ये तीन इंच बढ़ाना। मेरा ढाई इंच था तो मैंने ढाई इंच पे ऊपर एक मार्क किया, वहीं पे अभी फ्रंट पार्ट को सेट करूँगी। अभी साइड में जो आसन लिया था हमने इलेवन इंच वाला, वहाँ पे भी हम ढाई ढाई इंच पूरा बढ़ा देंगे। और यहाँ पे फ्रेंड्स मेरा ढाई इंच में एक लाइन कम था, लेकिन चल जाएगा, उतना हमें नज़र नहीं आएगा। अगर आपका ज़्यादा कम आ रहा है तो यहाँ पे आप जॉइंट लगा देना। मेरा एक लाइन जितना ही था तो मैंने जॉइंट नहीं लगाया था। अभी जो हमने ढाई ढाई इंच बढ़ाया है उस लाइन को भी हमें इस तरीके से जॉइंट कर लेना है और आगे की तरफ हमें जो आसन की गोलाई है वो दे देना है। जैसे मैं अभी आपको करके दिखा रही हूँ वैसे करना है इस तरीके से। और ऊपर जो हमने ढाई इंच बढ़ाया था उसको हमें जो हमारा सामने की साइड है वहाँ तक इस तरीके से शोल्डर स्लोप जो हम स्लोप देते उस तरीके से करना है, क्योंकि हमने आसन की साइड ही ढाई इंच बढ़ाना है, बाकी साइड के जो कॉर्नर है वो हमारे इक्वल आने चाहिए इस तरीके से।
और यहाँ पे जो नीचे है हमारा, वहाँ पे मैंने दो दो इंच बढ़ाया था, क्योंकि हमें फ्रंट पार्ट में कुछ ज़्यादा सिलाई का भी नहीं लिया था तो हमने यहाँ पे दो इंच बढ़ा दिया है। बाकी जो भी मार्किंग है वो एज it is करनी है, कुछ भी हमें चेंज नहीं करना है। और इस साइड जो दो इंच बढ़ाया था उन लाइन को भी मैं जॉइंट कर लूँगी। और उसके सामने की साइड हमें कुछ भी नहीं बढ़ाना है, तो जो मार्किंग थी उसी मार्किंग पे हम मार्क कर लेंगे। सिर्फ हमने ये आसन की साइड वाला जो भाग है वहाँ पे ही हमने बढ़ाना है। तो अभी ये फ्रंट पार्ट को हम साइड में ले लेंगे और बैक पार्ट है उसको भी हम इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। तो ये पूरा मैं इसको कट करके रेडी कर लेती हूँ। तो ये हमारा कट कर लिया, बैक पार्ट भी हमारा कट हो गया। तो अभी बैक पार्ट फ्रंट पार्ट दोनों रेडी है। तो अब इसको भी हम मेन फैब्रिक पे रख के हम इसकी भी कटिंग कर लेंगे। तो अब फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने ये कुर्ती का जो मेन फैब्रिक पे रख के इसकी कर लिया। तो अब सबसे पहले स्टिचिंग में हम कुर्ती को स्टिच करते हैं, then उसके बाद हम शरारा भी स्टिच करेंगे। जो मैंने आपको बोला था कि कुर्ती में हमें दो इंच बढ़ाना है, तो यहाँ पे मैंने दो इंच बढ़ा के कट किया है। और जो लाइनिंग का फैब्रिक है उसको आप अंदर की साइड डबल फोल्ड कर लेना, तो काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। तो इस तरीके से आपको दिखाया है। बाकी सेम ही करना है, सिर्फ हमें जो मेन फैब्रिक है उसकी लंबाई में दो इंच बढ़ाना है लेंथ में। तो यहाँ पे मैंने दो इंच बढ़ा दिया है, क्योंकि लाइनिंग का फैब्रिक हमारा मेन फैब्रिक से थोड़ा छोटा होता है, इसीलिए। अब हम कट करेंगे स्लीव। तो स्लीव के लिए मैंने फैब्रिक को फोल्ड फोल्ड करके रखा है और फोल्डिंग साइड मैंने अपनी तरफ रखी हुई है। लेंथ है वो मैंने 26 इंच यानी कि फुल लेंथ की मैंने स्लीव कट की हुई थी। अब जो भी आपका आर्म होल की जो गोलाई आती है वो मार्क कर लेना है। मेरी साढ़े नौ इंच आ रही थी तो वो मार्क कर रही हूँ। Then उसके बाद ऊपर से हम तीन साढ़े तीन इंच अप डाउन ले लेना, क्योंकि ये फुल स्लीव लेंथ की स्लीव है, इसीलिए यहाँ पे ये मार्क कर लिया मैंने। और डेढ़ इंच में फिटिंग लेती हूँ तो हल्का सा अंदर में डेढ़ इंच तक पहले स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करती हूँ। Then उसके बाद हमारा जो स्लीव का कर्व का शेप है वो ड्रॉ कर रही हूँ। यहाँ पे फ्रेंड्स फैब्रिक थोड़ा सा सिफोन का है तो अच्छे से मार्क नज़र नहीं आएगा, लेकिन जब कट करूँगी तो वो आपको समझ में आ जाएगा। अभी यहाँ पे जो स्लीव ओपन है वो मेरी साढ़े चार इंच थी और डेढ़ इंच जो हम फिटिंग में लेते हैं वो मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया। अभी जो ऊपर हमने मार्क किया था और नीचे इन दोनों को इस तरीके से मिला देना है, जैसे मैं अभी मेजर टेप रख के आपको करके दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे सॉरी फ्रेंड्स की मार्किंग आपको नज़र नहीं आएगी, क्योंकि ये <laughs> फ्रेंड्स फैब्रिक में इतना ज़्यादा हम दबा के कर भी नहीं सकते क्योंकि फैब्रिक खिसक जाता है, इसीलिए। तो अभी आपको कट करके समझ में आ जाएगा। तो इस तरीके से पूरी मैंने मार्किंग कर ली थी। तो ये हमारी ये स्लीव रेडी है। अभी हमें यहाँ पे फ्रंट का कट भी देना है, तो मैं एक इंच अंदर की साइड डाउन ले लूँगी और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर से इसको फ्रंट का ये कट होता है वो हम दे देंगे। स्लीव को मैंने सिंपली रखा था, कुछ ज़्यादा डिफरेंट किया नहीं था, तो नीचे से सिंपली डबल फोल्ड करके स्लीव को मैं रेडी कर लूँगी।
अब स्लीव को हम साइड में रखेंगे और जो नेक कट किया था वो आपको बता देती हूँ। फ्रंट का नेक है वो मैंने पौना चार इंच विड्थ में लिया था और लेंथ में सेवन इंच लिया हुआ था। और जो बैक का नेक है सेम विड्थ में पौना चार इंच और लेंथ में थ्री इंच लिया हुआ था। तो ये नेक है फ्रंट का नेक मैंने we cut किया था। अभी हम सामने की साइड यानी कि मेन फैब्रिक की सीधी साइड हम रखेंगे और नेक को रेडी कर लेंगे। सेम प्रोसेस से बैक का नेक, तो ये दोनों नेक मैं रेडी कर लेती हूँ। ये नेक हमारा अच्छे से रेडी है। अभी जहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ पे हाथ से जो दुरपाई है वो आप बाद में कर लेना और फ्रंट पार्ट में हाथ से दुरपाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऊपर से हम बॉर्डर लगाएंगे इसीलिए। तो ये हमारा रेडी है। अभी हमें नीचे और ऊपर बॉर्डर कैसे फिनिशिंग के लगाना है वो आपको दिखाती हूँ। तो अभी इसको साइड में रहती हूँ और जो हमारा लीजी बिजी वाला मैंने फैब्रिक लिया था वो वाला फैब्रिक में से हम बॉर्डर कट करेंगे। तो वो कितना कैसे करना है तो वो आपका जितना भी लेस चौड़ा है वो आपको एक बार मार्क कर लेना है। तो जो मेरा बड़ा लेस था फ्रंट में लगाऊंगी वो तीन इंच चौड़ा था। तो दोनों साइड हमने फैब्रिक फोल्ड करने के लिए भी चाहिए, यानी कि फोर इंच एक लंबा बॉर्डर कट करूँगी ये बड़ा बॉर्डर के लिए। और लंबाई में जितनी भी आपकी कुर्ती की विड्थ है उतना करना। छोटा बॉर्डर है वो मेरा दो इंच चौड़ा था तो हाफ हाफ इंच दोनों साइड मार्जिन लेते हम तीन इंच का बॉर्डर कट करेंगे। तो इस तरीके से ये पूरा बॉर्डर मैंने कट कर लिया है। और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था साइड में वो फोल्ड भी मैंने आयरन से कर लिया है ताकि हमें स्टिचिंग में इजी रहे इसीलिए। और ऊपर से ये बॉर्डर लगाएंगे। तो ये बॉर्डर में फ्रेंड्स हाथ से वर्क किया हुआ है तो हमें हाथ सुई धागे धागे से ही लगाना पड़ेगा, मशीन में नहीं लगेगा। सेम प्रोसेस से जो छोटा बॉर्डर था उसको भी मैंने रेडी कर लिया है। तो बॉर्डर को फ्रेंड्स साइड में जो हमने हाफ हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया था वो भी मैंने फोल्ड कर लिया और आयरन कर दिया है ताकि हमें स्टिचिंग में फोल्डिंग करना ना रहे। आप देख रहे हैं साइड से ये फोल्ड किया हुआ है। तो ये हमारा रेडी है तीनों बॉर्डर। अब हमें इनको लगाना कैसे कुर्ती में तो वो आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले हम नीचे एंड साइड में लगाती हूँ। तो यहाँ पे हमें सामने की साइड एक सिंगल फोल्ड कर लेना है फैब्रिक का इस तरीके से। फोल्ड करने के बाद जो हमने ये बॉर्डर कट किया था उसको हमें इसके ऊपर लगाना है कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे फ्रेंड्स स्टिच करते टाइम पे लाइनिंग का फैब्रिक स्टिच ना हो उसका आपको ध्यान में रखना है। तो ये पूरा प्रोसेस है फ्रेंड्स। अब मशीन पे चलती हूँ और अच्छे से आपको समझाती हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ये सिंगल फोल्ड कर लिया, सामने की साइड ही किया हुआ है राइट साइड पे, क्योंकि हम ऊपर बॉर्डर लगाएंगे इसीलिए। और बॉर्डर लगाते टाइम पे जो ये हमारे समोसा लेस हमने ली थी उसको हम इस तरीके से मेन फैब्रिक और बॉर्डर उन दोनों के बीच में हम इसको सेट करते आएंगे और साथ ही में हम सिलाई लगाते आएंगे। तो जो उसका समोसे का जो ट्रायंगल शेप है वही सिर्फ हमारा बाहर दिखेगा, बाकी की लेस हमारे अंदर स्टिचिंग में जाएगी। तो इस तरीके से मैं लगाती आऊँगी। और मेन फैब्रिक पे जो फोल्डिंग थी वो आपको पहले कर लेनी है, तो वो मैंने पहले कर ली थी।
अब इस साइड में यहाँ पे कट कर लूँगी और जब दूसरी साइड हम इसको टर्न कर लेंगे और सामने की उसके ऊपर की जो साइड है वहाँ पे भी हम समोसा लेस लगाएंगे। और यहाँ पे लाइनिंग का फैब्रिक आपका स्टिच में ना आए उसका आपको ध्यान रखना है, लाइनिंग के फैब्रिक को ऊपर कर देना इस टाइम पे। और सेम प्रोसेस से हम इस पर समोसा लेस और जो बॉर्डर है दोनों साथ ही में स्टिच करते आएंगे। तो अभी ये बॉर्डर लगाने का मीनिंग मेरा यही था कि जो हम लेस उसके ऊपर लगाएंगे वो अच्छे से हाईलाइट होगी, इसीलिए यानी कि बंदेज फैब्रिक में डायरेक्ट लगाते तो वो इतना हाईलाइट नहीं होता, इसीलिए। तो ये हमारा बॉर्डर लग गया। अब इसके ऊपर जो हमारा जो बॉर्डर था गोल्डन कलर का वो हम अटैच करेंगे, तो वो हम सुई धागे से करना पड़ेगा, वो मशीन पे नहीं आएगा, तो आप बाद में कर लेना। उसके बाद जो वी का नेक था वो मैंने कैसे कट किया वो आप अच्छे से देखना। जो बॉर्डर है उसको हमें उल्टा रखना है, उल्टी साइड से हम इसको अब मार्किंग करेंगे पहले, उसके बाद स्टिच करेंगे। पहले परफेक्ट हमें वी को इसके तरीके से सेट कर लेना है, जैसे अभी मैं आपको करके दिखा रही हूँ। और सेट करने के बाद यहाँ पे आपको जो फोल्ड किया है वहाँ पे आपको नीचे की साइड की मार्किंग नज़र आएगी, जब आप टच करेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा, तो वो वहाँ पे आपको मार्क करना है। सेम दूसरी साइड से इस तरफ हम इसको झुका देंगे तो दूसरी साइड भी हमने ये शेप मिल जाएगा, यानी कि तिरछा एक शेप मिल जाएगा। उस तिरछे शेप में हमें एक स्टिच लगानी है क्योंकि हमें we perfect करना है। तो यहाँ पे दोनों साइड का जो शेप है तिरछा वो इक्वल आए, उसको आपको ध्यान रखना है और अच्छे से करना है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे स्टिच लगा रही हूँ। पहले सिंगल ही स्टिच लगाऊंगी और यहाँ पे हल्का सा रफ दे दूँगी परफेक्टली। और इसके बाद फ्रेंड्स स्टिच लगाने के बाद पहले आपको कट नहीं करना है फैब्रिक को। सबसे पहले मैं इसको देख लूँगी नेक के ऊपर रख के कि ये we perfect आ रहा है या नहीं, उसके बाद ही हम कट करेंगे। तो यहाँ पे इसको अच्छे से देख लेंगे क्योंकि जो वी का जो कोना है वो हमारा परफेक्ट आना चाहिए। आप देख रहे हैं ये हमारा परफेक्ट ही है। तो अभी जो हमारा साइड नीचे फैब्रिक है वो हम बाद में कट करेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं एक्स्ट्रा हाफ इंच जितना फैब्रिक रखूँगी, बाकी सारा फैब्रिक को कट कर लूँगी। और यहाँ पे जो मैंने एक ही बार स्टिच लगाई थी तो उसको मैं डबल्स कर दूँगी, यानी कि अच्छे से फिक्स हो जाए हमारा, इसीलिए। तो ये अब हमारा रेडी है और अच्छे से आप नाखून से इसको दबा दीजिए तो ये सेट हो जाएगा। और अभी हमें इसको लगाना है हमारे नेक के उसके ऊपर। तो यहाँ पे सेंटर में जो वी है वो सेंटर में है, उसका ध्यान रखना। तो यहाँ पे मैं सेंटर में वी में यहाँ पे एक पिन लगा दूंगी ताकि स्टिचिंग के टाइम पे थोड़ा इधर उधर ना चला जाए, इसीलिए। अभी यहाँ पे हम ऊपर से पहले स्टिच लगाते आएंगे। तो ऊपर साइड पे फ्रेंड्स मैंने जो समोसा लेस थी वो यूज़ नहीं की हुई थी क्योंकि मुझे सिंपल ही नेक रखना था, गर्दन के साइड नेक के साइड, इसीलिए अगर आपको अच्छा लगता है तो यहाँ पे आप लगा सकते हैं। बाकी सिंपल ही हमने यहाँ पे स्टिच लगा दी है वी पूरे नेक में। अच्छे से आपको सेट करते जाना है और फैब्रिक आपका इधर उधर खिसके नहीं, उसका ध्यान रखना है। अब जब उसके सामने की साइड हम रेडी करेंगे तो वहाँ पे मैं समोसा लेस ऐड कर रही हूँ, तो आप अच्छे से देखना इस तरीके से। तो उसके सामने के साइड स्टिच लगाऊंगी तो वहाँ पे मैंने इसको लगाया हुआ है। तो ये समोसा लेस से भी काफ़ी अच्छा हमारा फिनिशिंग आई थी। और फ्रेंड्स ये सिंपल हमारा जो फैब्रिक था साड़ी का, उसमें से काफ़ी हमारा एक फेस्टिव अप्रोप्रिएट एक ड्रेस बन जाएगा और काफ़ी इतना ज़्यादा खर्चा भी नहीं लगा था। थोड़ा मेहनत लगेगी लेकिन काफ़ी अच्छा हमारा सूट बन के रेडी हुआ था इसीलिए। तो ये मैंने नेक को भी रेडी कर लिया। अब इसके ऊपर हमें किस तरीके से जो गोल्डन लेस है वो लगाना है तो इस तरीके से मेजर करके इतना आप फैब्रिक का जो लेस का टुकड़ा है वो कट कर लेना और एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको फोल्डिंग जितना रखना और नीचे जो साइड में आ रहा है उसको आप कट कर लेना और उसके बाद सामने की साइड इस तरीके से रेडी करना, क्योंकि ये पूरा फोल्ड नहीं होगा, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें थोड़ा थिक था बॉर्डर, उसमें काफ़ी पर्ल्स और जो बीट्स थे उससे काम किया हुआ था तो वो अच्छे से हमारा लगेगा नहीं। तो ये कट करके ही आप इस तरीके से पूरा सेट कर लेना और यहाँ पे पूरे में आप स्टिच लगा देना तो ये अच्छे से रेडी हो जाएगा। और फ्रेंड्स एक बात और आपको बता दूँ कि यहाँ पे मैं हाथ से ही ये बॉर्डर को अटैच करने वाली थी, लेकिन काफ़ी टाइम लग रहा था तो मेरे पास ये ग्लू था तो ये पूरा बॉर्डर मैंने इस ग्लू से चिपका दिया और फ्रेंड्स काफ़ी अच्छे से चिपक गया, फ्रंट का, बैक का, नीचे का सब मैंने फिर बाद में ये ग्लू से ही चिपकाया था। तो अब आपके ऊपर है कि आपको हाथ से सुई धागे से सिलाई लगानी है या अगर आपका बॉर्डर कुछ ऐसा है आप मशीन पे लगा सकते हैं तो उसे भी लगा लेना। मैंने यहाँ पे सारे बॉर्डर उस ग्लू से ही चिपकाए थे और ग्लू फ्रेंड्स निकलता नहीं है। मैंने इसको वॉश भी कर लिया था तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है ग्लू, तो अगर ग्लू यूज़ करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। अभी हमें इसका शोल्डर जोड़ना है बैक साइड के। शोल्डर जोड़ने से पहले फ्रेंड्स जो आर्म होल का हम डाउन लेते हैं वो मैंने कटिंग के टाइम पे नहीं लिया था, तो अभी हम ले लेंगे। यहाँ पे पौना इंच जितना हम डाउन लेते हैं आर्म होल को, ताकि फिटिंग हमारी फ्रंट साइड परफेक्ट आए। तो इसकी आर्म होल की गोलाई को भी मैं कट कर लूँगी। देन उसके बाद यहाँ पे हमें करना है शोल्डर जॉइंट, तो हम दोनों के शोल्डर जॉइंट कर लेंगे फ्रंट और बैक के। शोल्डर जॉइंट करने के बाद फ्रेंड्स हमें यहाँ पे लगानी है स्लीव। तो स्लीव हमारी रेडी है। सिंपली नीचे से मैंने फैब्रिक को फोल्ड कर लिया है। तो अब हम सेंटर से दोनों साइड स्लीव लगा के रेडी कर लेंगे। स्लीव लगाने के बाद हमें करनी है साइड फिटिंग। तो डेढ़ इंच मैंने जो फिटिंग का मार्क लिया था वो मैंने कर लिया है। जहाँ तक हमें 21 इंच यानी कि हिप तक हमने फिटिंग ली थी वहाँ तक आपको सिलाई लगा देनी है कुछ इस तरीके से। उसके बाद नीचे जो हमें बनाना है वो हम बनाएंगे चाक पैटर्न। तो उसके लिए हमें दोनों साइड जितना एक्स्ट्रा फैब्रिक है यहाँ तक ये डेढ़ इंच जितना हमने फोल्ड कर लेना और उसके ऊपर अच्छे से आयरन कर देना, तो ये दब जाएगा इसीलिए और क्रीज बन जाएगी। दबने के बाद हमें इसके डबल फोल्ड करके इसकी फिनिशिंग करनी है। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको बता दूं कि मेरा बॉर्डर यहाँ पे थोड़ा थिक था यानी कि मोती वाला, तो ये सारे मोती पहले मैं निकालूंगी, देन उसके बाद ही आप फोल्ड करना, वरना आपकी सुई टूट जाएगी इसीलिए। तो ये पूरी कुर्ती मैंने रेडी कर ली है। आप देख रहे हैं फ्रंट का नेक काफ़ी फिनिशिंग और फ्रेंड्स इतना प्यारा लगा था कि आपको लगेगा भी नहीं कि हमने ये साड़ी में से बनाया है और इतना प्यारा हमारा बन भी गया। आप वेडिंग फेस्टिव किसी में भी इसको वेयर कर सकते हैं।
तो अभी ये हमारा कुर्ती रेडी है तो फटाफट अब हम शरारा रेडी कर लेते हैं। तो शरारा के जो लाइनिंग का फैब्रिक कट किया था, उन सब में मैंने मेन फैब्रिक को भी ग्लू की मदद से चिपका के ये रेडी कर लिया है। ये फ्रंट का पार्ट और ये हमारा बैक का पार्ट, ये दोनों पार्ट हमारे रेडी है। तो अभी हमें नीचे जो शरारे के लिए हम प्लीट्स लेंगे, उसके लिए जो फैब्रिक है वो रेडी करना है। तो वो कैसे करेंगे, तो उसके लिए भी मेरे पास जितनी भी बची हुई साड़ी थी उसमें से ये इतना फैब्रिक मैंने निकाल लिया है। तो बची हुई साड़ी कुछ मेरी सवा दो मीटर जितनी थी, उसमें से मैंने ये पूरा फैब्रिक निकाला है और ये फैब्रिक मैंने अभी फोर फोल्ड करके सेट किया हुआ है। और जो लेंथ है फैब्रिक की वो मैंने 19 इंच रखी है। तो वो कैसे आई तो वो आपको बता देती हूँ कि मेरी जो शरारा की फुल लेंथ थी वो 36 इंच थी। उसमें भी मैंने जो अपर जो हमारा घुटनों तक का जो कट किया शरारा वो साढ़े अठारह इंच था। उनमें से माइनस किया हमने तो आया मेरा नीचे का लेंथ सत्तर पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े सत्रह इंच आया। और हमें नीचे फोल्डिंग का और ऊपर यानी कि डेढ़ इंच हमने ये प्लस किया तो ये आ रहा हमारा 19 इंच। तो ये इस तरीके से मैंने नीचे का जो फैब्रिक है वो उन्नीस इंच लिया हुआ है। और इसकी जो विड्थ है वो कुछ बाईस इंच के अराउंड है, क्योंकि ये इतना हमारा फैब्रिक बचा हुआ था और ये फ्रेंड्स फोर फोल्ड रखा हुआ फैब्रिक है तो काफ़ी हमारी चुन्नट आएगी। ये सिर्फ और सिर्फ फ्रंट एक पार्ट एक पैर के लिए और दूसरे पैर के लिए भी ये हमारा इतना है, क्योंकि साड़ी लंबी थी तो बीच में से ही मैंने कट कर दिया है तो आराम से हमारा ये निकल आया फैब्रिक। तो अभी हमें सबसे पहले इस जो ऊपर का पार्ट है उसको हम स्टिच कर लेंगे। तो इसको हम उल्टा कर लेंगे और फ्रंट के आसन को फ्रंट साइड मिलाएंगे और इसी तरीके से जो बैक का आसन है उसको हमें बैक साइड में हम दोनों को स्टिच कर लेंगे। दोनों आसनों को मैंने इस तरीके से स्टिच कर लिया है। अभी हम इसको इस तरीके से ओपन कर लेंगे और फ्रंट का जो आसन है हम इसके ऊपर रखेंगे इस तरीके से। अभी हम इन दोनों की साइड की हमें सिलाई लगानी है, इस तरीके से स्टिच कर देंगे। तो यहाँ पे साइड से ही मिलाना है फ्रेंड्स, क्योंकि ये हमारा छोटा बड़ा है तो साइड से ही दोनों साइड हमें स्टिच कर लेना है। ये दोनों साइड भी मैंने इस तरीके से ज्वाइंट कर ली। तो अभी इस तरीके से आप देखेंगे ये हमारा दोनों घुटनों, हमारे दोनों पैरों के लिए हमने मार्क मिल गया। तो ये कितना मार्क है वो भी आपको बता देती हूँ। यहाँ पे हम इसको मार्क करेंगे तो मेरा कुछ 21 इंच के अराउंड आ रहा है। तो अभी हमें इतना फैब्रिक में चाहिए, बाकी सारे में हमें प्लीट्स ले लेना है। तो ये हमारा फ्रेंड्स तीन गुना फैब्रिक है, क्योंकि ये बाईस इंच तो वैसे भी आ रहा था। तो ऊपर हमें चुन्नट लेनी है और नीचे ये इस फैब्रिक को डबल फोल्ड करके रेडी कर लेना है। तो जो शरारा का फैब्रिक था उसमें भी फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने ये डबल फोल्ड करके रेडी कर लिया है। लेकिन पूरा जितना भी शरारा का घेर था यानी कि सवा दो मीटर के अराउंड कुछ था मेरा, तो वो उन पूरे दूर पूरे शरारा में भी मैंने ये समोसा लेस लगाई थी। तो ये फ्रेंड्स इसी लेस की मदद से काफ़ी प्यारा हमारा शरारा का भी लुक आ रहा था। तो फ्रेंड्स अगर आपको अच्छा ना लगे लेस इस तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो पूरे में मैंने इस तरीके से लेस लगा के रेडी कर लिया। Then उसके बाद उसकी जो सामने की साइड है वहाँ पे हमें लेनी थी चुनट, यानी कि छोटी छोटी प्लीट्स जो हम चुनट बोलते हैं वो। तो वो मैं ये छोटा स्क्रू ओपनर आता है उसी की मदद से ले रही हूँ। और फ्रेंड्स चुनट आप एक दूसरे के ऊपर लेना, क्योंकि हमारे पास काफ़ी फैब्रिक था तो वो अच्छे से प्लीट्स आ जाए इसीलिए। तो ये इस तरीके से मैंने रेडी कर लिया। अभी हमें लगाना कैसे तो वो आपको बताती हूँ। ये हमारा दोनों पैरों का रेडी है। तो अभी हमें जो दोनों के सामने की साइड यानी कि राइट साइड है वो एक दूसरे के ऊपर आए, यानी कि उसको हम अंदर साइड रखेंगे। तो आप देख रहे हैं इस तरीके से सेट किया मैंने। और जो इसकी राइट साइड है ये दोनों के अंदर साइड है और ऊपर की साइड है वो रॉन्ग साइड रखी हुई है। सेम प्रोसेस से ये एक पैर का है, हमें दूसरे पैर का भी सेम प्रोसेस से करना है यहाँ पे भी। तो सेम दूसरा भी मैंने रेडी कर लिया था चुनट लगा के, तो उसको भी अंदर की साइड राइट साइड रखना है और ऊपर रॉन्ग साइड लगा के हम स्टिच कर देंगे। तो ये स्टिचिंग कर दिया दोनों पैरों में, आप देख रहे हैं। तो अभी मैं इसको उल्टा कर रही हूँ। उल्टा करने के बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना है, अभी हमें जो इन दोनों के जो आसन थे वो आसन को हमें सेंटर में लाना है। तो इस तरीके से हमें साइड में घुमा देना और आसन हमारा बीच में आ जाए। तो हम ये आप देख रहे हैं, तो अभी ये हमारा दोनों पैर अलग-अलग हो गए। अभी हमें नीचे से ये हाफ इंच मार्जिन लेते हुए एक तरफ का घुटनों को लेते हुए आसन में घुमाते हुए दूसरे पैर तक हमें इसको लेके जाना है। पूरा हमारा यानी कि आसन हमारा स्टिच हो जाएगा। तो यहाँ पे हाफ इंच जितना आप सिलाई में लेना और पूरा आसन में हम स्टिच लगा देंगे। तो ये हम देख रहे हैं काफ़ी फ्रेंड्स हमारा फ्लेयर ही रेडी भी हो गया था और काफ़ी हमारा फ्लेयर भी आ गया था शरारा में भी। अभी हमें सिंपली ऊपर से जो बेल्ट है उसको फोल्ड करना है। तो जो दो इंच हमने एक्स्ट्रा लिया था वो पूरे में मैंने दो दो इंच मार्क कर लिया है और बैक साइड था वो हमारा दो दो इंच यानी कि तिरछा था, तो वो मैंने तिरछे में ही मार्क किया है। और उसको फोल्ड पहले सिंगल फोल्ड करेंगे, then उसके बाद डबल फोल्ड। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको बता दूँ कि ये बैक साइड थोड़ा सा तिरछा होता है, तो जब डबल फोल्ड करेंगे तो यहाँ पे एक छोटी सी प्लीट्स आएगी, तो वो प्लीट्स आप ले लेना क्योंकि सेंटर सेंटर में आए उसका आपको ध्यान रखना है। तो एक प्लीट्स एक साइड आएगी, यानी कि ये राइट साइड प्लीट्स दिखनी नहीं चाहिए, सिंपली ये बैक साइड ही आए उसका आपको ध्यान रखना है। एक साइड इस साइड आएगी और दूसरी प्लीट्स हमारी कुछ इस साइड आएगी। तो ये प्लीट्स ले लेंगे तो इसकी फिनिशिंग अच्छी बनी रहेगी। तो ये पूरा मैंने रेडी कर लिया और यहाँ पे इलास्टिक ऐड करने के लिए मैंने इतना ओपन भी छोड़ा हुआ था। और यहाँ पे जो प्लेट्स ले रहे थे आप देख रहे हैं ये दोनों साइड मेरी एक एक प्लेट्स आई है, तो इससे काफ़ी फिनिशिंग बनी रहती है। तो ये पौना इंच जितनी मैंने इलास्टिक चौड़ी है वो ली हुई है, आप एक इंच जितनी चौड़ा आप यहाँ पे इलास्टिक ले सकते हैं। अब सेफ्टी पिन की मदद से मैं इसमें इलास्टिक ऐड कर दूँगी कुछ इस तरीके से। तो पूरे में इलास्टिक को घुमाते आऊँगी यानी कि सेफ्टी पिन की मदद से।
और इलास्टिक फ्रेंड्स पूरी घुमाने के बाद निकालने, जब बाहर निकालेंगे तो हम यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कुछ इस तरीके से स्टिच करने के बाद फ्रेंड्स हमें जो भी हमारा इलास्टिक है उसको इस तरीके से खींच लेना है ताकि जो प्लीट से वो इक्वल हो जाए। अभी जो यहाँ पे ओपन छोड़ा था उसको भी हम स्टिच कर लेंगे और एक सिलाई हम सेंटर में भी लगाएंगे ताकि हमारी इलास्टिक घूमे ना। तो आप देख रहे हैं काफ़ी प्यारा हमारा ये शरारा भी रेडी है। अब जो उसकी ऊपर की कुर्ती थी वो भी रेडी है। तो अभी ये पूरा मैं पहन के आती हूँ और आपका इसको लुक दिखाती हूँ। तो आप देख रहे हैं फ्रेंड्स ये कितना प्यारा हमारा ये नेक भी बना था। काफ़ी फ्रेंड्स ये बचे हुए बॉर्डर में से भी मैंने यूज़ किया था, यानी कि पुरानी साड़ी थी उसमें से ये पूरा बॉर्डर निकाला था। तो बॉर्डर काफ़ी प्यारा था, उसकी वजह से पूरा शरारा भी इतना ही हमारा सूट, शरारा सूट का लुक भी इतना ही प्यारा आया था। तो आप देख रहे हैं ये पूरा नीचे का शरारा काफ़ी फ्लेयर भी आ गया था शरारा में और बॉर्डर लगाने की वजह से उसकी फिनिशिंग भी काफ़ी बढ़िया आई थी। तो I hope कि फ्रेंड्स आपको ये साड़ी का रीयूज़ आइडिया अच्छा लगा हो। अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर भी कर देना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और बाजू में बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस कर देना ताकि जब भी न्यू वीडियो आएगा उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहेंगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।